देश भर में सीएए का नोटिफिकेशन लागू होने के साथ ही देश भर में इसको लागू भी कर दिया गया। तमाम तरीके की प्रतिक्रियाएं भी सामने आई और हमारे साथ Samajwadi Party की राष्ट्रीय प्रवक्ता Sumaiya Rana मौजूद हैं। Sumaiya Rana को बताया जा रहा है पुलिस ने अपने घर में नजरबंद किया है, घर से बाहर जाने की इनको मनाही है। सबसे बातचीत करते हैं। सुमैया जी, सबसे पहले तो ये बताइए सीएए को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
बिल्कुल, देखिए, हमने 2019 से लेकर के जिस दिन से जब ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल था खाली, हमने तब उस कैब का भी विरोध किया था। जब ये एक्ट की शक्ल में आ रहा है तो भी हम उसका विरोध कर रहे हैं। और मैंने अभी एक ही दो दिन पहले मैंने इस बात को बिल्कुल क्लियर कर दिया था कि किसी भी हाल में सीए का हम समर्थन नहीं कर सकते और ना इसको एक्सेप्ट होने देंगे। इसके लिए चाहे कितना भी बड़ा आंदोलन करना पड़े। और पिछली बार तो वो आंदोलन क्योंकि कोरोना की भेंट चढ़ गया था, एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते हम लोगों ने अपने कदम वापस ले लिए थे कुछ वक्ती तौर पर, और लिखित इस चीज़ का एक ज्ञापन दिया गया था कमिश्नर को, और ये कह के दिया गया था कि आने वाले वक्त में अगर ज़रूरत पड़ी और ये शगुफा फिर से लाने की कोशिश की भारत सरकार ने तो आंदोलन होगा और इससे बड़ा आंदोलन होगा और बहुत ऐतिहासिक आंदोलन होगा।
अच्छा, गृह गृह मंत्री अमित शाह ने कल कहा कि कोई कुछ भी कर ले, इसको अब वापस नहीं लिया जाएगा, इसको हम लागू करके ही रहेंगे। विपक्ष जिस तरीके का भी कुछ भी करना चाहे, आपको लगता है कि आप लोग तैयार हैं इसके लिए?
देखिए, ये भाषा शैली किसी गृह मंत्री की तो नहीं हो सकती, ये भाषा शैली किसी गुंडे की हो सकती है। क्योंकि आप अगर ये कह रहे हो कि ये किसी भी हाल में वापस नहीं हो सकता, मैं ये पूछना चाहती हूँ भारत सरकार से, मैं ये पूछना भी चाहती हूँ गृह मंत्री से कि क्या बात है, आप जब कोई कानून लाते हैं और जिनके लिए लाते हैं वही उसके खिलाफ सड़कों पर क्यों बैठे होते हैं? आप किसानों के लिए कानून लाए, वो क्यों सड़कों पर बैठे हुए थे? तो मैं इस बात से बिल्कुल भी ज़रा भी टस से मस नहीं हूँ कि अगर वो कहते हैं कि वो पीछे नहीं हटेंगे तो मैं ये बिल्कुल साफ कर देना चाहती हूँ कि हम लोग भी जो सीए के खिलाफ हैं वो किसी भी हाल में पीछे हटने वाले नहीं हैं। ये लड़ाई चाहे कितनी भी आगे तक जाए, जिस भी हाल में हम लोग इसको किसी भी तरह, क्योंकि जाहिर सी तौर है ये लड़ाई, जाहिर सी बात है ये लड़ाई संवैधानिक प्रक्रिया के उसमें ही लड़ी जाएगी, ये कोई जंग तो है नहीं कि तलवार निकल आएगी, लेकिन अपने संवैधानिक अधिकार का प्रयोग करते हुए हम इस लड़ाई को बहुत आगे तक ले जाएंगे।
आज अपने घर में आप मौजूद हैं, पुलिस भी मौजूद है, क्या वजह है? बताया जा रहा है आपको घर से बाहर नहीं जाने दिया।
देखिए, ये तानाशाही जुल्म एक माहौल क्रिएट करने का एक सिर्फ वजह हो सकती है। एक महिला के लिए जब आप इतनी बड़े इतने सारे पुलिस वालों को तैनात कर दें और फिर उसको अपने घर तक जाने की इजाज़त नहीं हो, जबकि मैंने ये तक इनसे कह दिया था कि रात में वो मोहतरमा आई थी डीसीपी साहिबा, मैंने ये भी कहा था कि मेरी मम्मी की तबीयत ख़राब है और वो इद्दत में है, तो कम से कम इतनी इजाज़त हो कि आप अपने ही जो महिला पुलिसकर्मी है उनको साथ में भेज दीजिए, मैं कम से कम उनसे मिलाऊँ, इद्दत में है और ये मैं घर में बड़ी हूँ तो मेरी ये जिम्मेदारी बनती है। लेकिन बहरहाल मैं आपको याद दिला दूं कि जब लखीमपुर वाला मामला हुआ था, इन्होंने मुझे हाउस अरेस्ट किया था, तो मेरी सगी खाला का इंतकाल हुआ था, इन्होंने उसमें भी मुझे मिट्टी में भी नहीं जाने दिया था। तो ये जुल्म है, जब तक ये जुल्म कर सकते होंगे करेंगे, लेकिन सीए हो या एनआरसी हो, इसमें हम पीछे हटने वाले नहीं हैं।
तो माना जाए कि मतलब पूरी, क्योंकि समाजवादी पार्टी में भी आप राष्ट्रीय प्रवक्ता के रूप में हैं, Akhilesh Yadav या फिर पूरी समाजवादी पार्टी की अगर बात करी जाए तो वो सीए के खिलाफ है। आपकी कुछ चर्चा भी हुई Akhilesh Yadav से?
देखिए, सीए के खिलाफ क्या, ये सीधी सी बात बिल्कुल तय है कि जब देश के अंदर रहने वाले लोग जो एग्जिस्ट कर रहे हैं, जब वो नौकरियों को तरस रहे हैं, जहाँ पे यहाँ पे त्राहिमाम मचा हो रोजगार को लेके, उस वक्त में आप बाहर के लोगों को ला करके यहाँ पे बसाने की बात करते हो, तो ये बहुत हास्यास्पद भी है और बहुत चिंताजनक भी है। और उस एंगल को लेकर के समाजवादी पार्टी भी इनके खिलाफ है और मेरे ख्याल से एक पर्टिकुलर विचारधारा को अगर छोड़ दीजिए तो सभी इनके खिलाफ है, क्योंकि ये सिर्फ एक शगुफा हो सकता है, इससे देश का कोई उत्थान या भला होने वाला नहीं है।
अच्छा, आज जुमे की पहली नमाज है, सीए लागू होने के बाद पुलिस भी लगाई गई है मस्जिद के आसपास कि किसी तरीके से कोई अप्रिय घटना ना हो।
नहीं, अप्रिय घटना क्यों होगी? जाहिर सी बात है, जब इतने बड़ा आंदोलन देशव्यापी हो गया सीए को लेकर के, तब कोई अप्रिय घटना नहीं हुई, बल्कि इनके द्वारा ही लोगों को भेजा गया तरह तरह की बातें करने के लिए और खलफिशार फैलाने के लिए। इनको इस बात का बिल्कुल भी डर नहीं, इनको भी मालूम है कि ये जो लोग हैं ये शांतिपूर्ण धरने में और शांतिपूर्ण तरीके से एहतजाज में यकीन रखते हैं, लेकिन इनको क्योंकि माहौल बनाना है और दिखाना है कि देखिए हम इनको उपद्रवी भी बना देंगे, कभी इनको पत्थर मारने वाला भी बना देंगे, ये जो चाहेंगे वो पोर्ट्रे कर देंगे। तो
अच्छा, पिछली बार प्रदर्शन में आप घंटाघर में शामिल हुई थी, तमाम तरीके के प्रदर्शन हुए, आपने देखा था चौराहों पर योगी सरकार ने प्रदर्शनकारियों की तस्वीर लगाई थी और कहा था कि जो भी इन्होंने तोड़फोड़ करी है उसकी वसूली करी जाएगी। तो अगर इस बार भी ऐसा होता है, आपको लगता है कि योगी सरकार अगर है तो ये सब क्या संभव हो पाएगा?
योगी सरकार में अगर एक गरीब की झोपड़ी उजाड़ के बुलडोज़र चलाया जा सकता हो, चौदह सौ मकानों को बुलडोजिंग करने का आदेश आ, आ गया हो, वहाँ पे कई लोग दब जाते हैं, चांस है कि वो उनके साथ कुछ हुआ नहीं, वो बच गए, तो इस सरकार में कुछ भी संभव है। रही बात चौराहों पर पोस्टर लगाने की, तो मुझे ये कहते हुए बिल्कुल भी गुरेज नहीं है कि पहले तो अपनी सरकार के अंदर के उन बलात्कारियों की और बहुत से ऐसे भ्रष्टाचारी लोग हैं उनके पोस्टर्स लगाएं, और ख़ास करके किसानों को रौंद करके जो लोग जाते हैं उनको लगाना चाहिए, हाथरस के जो लोग हैं उनको लगाना चाहिए, उनके पोस्टर्स लगाना चाहिए और उसके बाद बात करनी चाहिए।
क्या एक बार फिर से आप प्रदर्शन का सहारा लेंगी? देखा जा सकता है क्या घंटाघर पे एक बार फिर से इसको लेकर प्रदर्शन होगा?
देखिए, ये बात तो बिल्कुल तय नहीं है कि वो घंटा घर होगा या क्या होगा, लेकिन इस पर आंदोलन तय है, क्योंकि यही एक हमारे पास हथियार है कि हम अपने संवैधानिक अधिकार का प्रयोग करते हुए हम इनके खिलाफ मोर्चा संभालें।
शुक्रिया बात करने के लिए। हमारे साथ समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय प्रवक्ता Sumaiya Rana मौजूद थी। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट सौरभ झा के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.